आप सभी लोगों का वेलकम करते हैं एक नई वीडियो में। तो फ्रेंड्स, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है जो मोगरा यानी कि जैस्मीन। एक सब्सक्राइबर का हमारे पिछले कमेंट आया था पिछली वीडियो में, जिन्होंने कहा था कि उनने अभी कुछ दिन पहले मोगरा का प्लांट एक माली से लिया था जो कि गलियों में आते हैं, और उस माली ने उन्हें बताया कि इस प्लांट को अच्छे से इसे धूप में रखें तो अच्छे से फ्लावरिंग करेगा। उन्होंने फिर ऐसे ही किया और उनका प्लांट जो है कि हफ्ते के अंदर सूख गया। तो मिस्टेक कहाँ हुई? मिस्टेक हुई है वो प्लास्टिक के गमले में जो प्लांट लगाया था। अक्सर जो गलियों में आते हैं वो प्लास्टिक के गमले लेकर आते हैं और उसमें हम प्लांट लगा लेते हैं और उन्हें फुल सन में रखते हैं। तो उससे क्या होता है कि जो मिट्टी होती है वो गर्म होती है, प्लास्टिक जो होती है वो और ज़्यादा हीट होती है, तो प्लांट की फीडिंग रूट होती है वो डेवलप नहीं हो पाती है। उस कारण क्या होता है, प्लांट जो होता है कि टाइम आने पे सूख जाता है, ख़त्म हो जाता है। तो अगर आप बागवानी में अभी आपको मतलब इस बात में नॉलेज नहीं है कि हम अपने प्लांट को कौन से गमले या कौन सी मिट्टी दें, तो आप सबसे अच्छा है कि आप जब भी प्लांट लगाएं तो उसे मिट्टी के गमले में लगाएं। और जितने भी सन जो सन लविंग प्लांट होते हैं, जिनको सन पसंद होती है फुल दिन की, तो उनको आप मिट्टी के गमले में लगाएं। आपका प्लांट जो है हंड्रेड वन परसेंट नहीं मरेगा और प्लांट आपका सर्वाइव करेगा। अब कुछ कमेंट मेरे पास आए तो उनके मोगरे के प्लांट में फ्लावरिंग नहीं हो रही, तो कुछ इन बातों का आप ध्यान रखें, अपने मोगरे के प्लांट में भी अच्छी फ्लावरिंग ले सकते हैं। पहले नंबर आपको मिट्टी का गमला लेना है, जो कि मैंने अभी पहले ही आपको बताया। मिट्टी का गमला आपको कहीं पे भी नर्सरी पे या जहाँ मटके वगैरह मिलते हैं वहाँ पे आपको ये चालीस रुपये पचास रुपये इस प्राइस में मिल जाते हैं, बहुत ही ईजिली मिल जाते हैं। उसके बाद मिट्टी आ जाती है जो सॉइल होती है, तो सॉइल आपको वेल ड्रेन लेनी है जिसमें पानी ठहरे ना। अभी देखिए मैंने इसमें पानी डाला है और देखिए सारा पानी नीचे से ड्रेन आउट हो गया, यानी कि इसमें जो फीडिंग रूट है उनको जितना पानी चाहिए वो मिल जाता है। उसके बाद पानी ड्रेन आउट हो जाता है। उससे क्या होता है, हमारा प्लांट मरने के कम चांस हो जाते हैं एकदम। दूसरी बात, हमारे को अपने प्लांट में इस बात का ध्यान रखना है कि इसे कब कब हमें फीडिंग देनी है। फीडिंग से ही हमारा प्लांट आगे ग्रोथ करता है और इस पर फ्लावरिंग होती है। फीडिंग के लिए आप गाय का गोबर या बर्मी कंपोस्ट ले सकते हैं। ये आपको किसी भी नर्सरी पे बहुत ही आराम से मिल जाती है। मेरी कई वीडियो बर्मी कंपोस्ट पे है, तो आप मेरे चैनल पे चेकआउट कर सकते हैं। दूसरा नंबर, अगर आपको नहीं मिलती है तो आप गोबर खाद ले सकते हैं। गोबर खाद कहाँ मिल जाएगी आपको बहुत सस्ते रेट पे, तो इस वीडियो के लास्ट में उस वीडियो का लिंक आएगा, आप उसको चेक कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अब आती है इसकी कहाँ पे आपको रखना है इसको। तो अगर आप बालकनी में है तो बालकनी में दो से तीन घंटे की धूप आती तो आपका प्लांट अच्छे से फ्लावरिंग करेगा। और अगर आप फुल दिन की सनलाइट देते हैं अपने प्लांट को तो, तो फुल दिन की सनलाइट आपके प्लांट के लिए बहुत ही अच्छी रहेगी। इससे क्या होगा कि आपका जो प्लांट है वो काफ़ी घना होगा। घना क्यों होएगा? क्योंकि उसमें नई नई जो है शाखाएं निकलेंगी। इससे हमारे प्लांट में काफ़ी अच्छे से ग्रोथ होएगी और हमारा प्लांट जो है कि काफ़ी झाड़ी नुमा हो जाएगा। और इससे ये फ़ायदा रहेगा कि जितना ही हमारे ब्रांचें ज़्यादा रहेंगी, जितनी शाखाएं इसकी ज़्यादा रहेंगी, उन शाखाओं पे उतनी ही ज़्यादा कलियां लगेंगी। तो आप एक टिप और अपना सकते हैं कि अपने प्लांट को जो है कि जब सीज़न ऑफ होता है, यानी कि सर्दियों का जब टाइम होता है, उस समय आप अपने जो प्लांट है उसकी कटिंग कर दीजिए। तो उससे क्या होगा कि जैसे ही नेक्स्ट सीज़न आएगा तो आपका प्लांट जो है कि नई ग्रोथ आ जाएगी और उस पर उसी हिसाब से फ्लावरिंग होगी। अगर आप डरते हैं कि अपने प्लांट की कटाई छटाई के लिए, तो सबसे अच्छा आपको टाइम बताते हैं जिसमें आपका प्लांट बिल्कुल भी मरेगा नहीं, वो है टाइम बरसात का। जैसे ही बरसात चालू होती, आप अपने कोई भी प्लांट को रिपोर्ट या फिर उसकी कटाई छटाई कुछ भी कर सकते हैं, आपका प्लांट सरवाइव हो जाएगा, क्योंकि उस समय नमी बहुत होती है, इससे कोई भी प्लांट को दिक्कत नहीं होगी। तो कुछ इन बातों का आप ध्यान रख के अपने प्लांट को सरवाइव कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो आपको कैसे लगी? उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और आज की वीडियो में आपको जानकारी भी कुछ मिली होगी। तो आप मेरी इसी तरह की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हमारे चैनल पे आपको नर्सरी की वीडियो मिलती रहती है, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि कोई भी नर्सरी की वीडियो मिस ना हो सके। और लास्ट में दी गई वीडियो को भी आप चेकआउट कर सकते हैं, नर्सरी की वीडियो है, बहुत अच्छी आपको लगेंगी। फिर मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए।